इसमें डाल दिया पानी और ऊपर से डाला है मैंने इसमें दो चम्मच नमक। नमक इसलिए डाला है ताकि हल्का सा सॉल्टीनेस वाला जो टेस्ट है वो हमारी माइक्रोनी के अंदर आ सके और माइक्रोनी जो है वो बिल्कुल भी ओनली मैदा मैदा ना लगे, ठीक है। तो आप नमक ज़रूर डालेंगे जब आप इसको बॉईल करेंगे, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अब मैं यहाँ पे गैस की फ्लेम को कर देती हूँ गाइस ऑन और इसको होने देती हूँ बॉइल्ड, ओके। और एक चीज़ जो सबसे मेन है गाइस, जो मैं माइक्रोनी में डालती हूँ, जिससे कि मेरी माइक्रोनी कभी भी एकदम, आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा, आप लोगों की माइक्रोनी, बहुत से लोगों की माइक्रोनी गाइस एकदम ना हलवे की तरह ना बिल्कुल एकदम शेप्ड में आ जाती है। आप जिस बर्तन में उसको करोगे उसी शेप्ड में वो आ जाएगी। बट मेरी जो माइक्रोनी है वो बिल्कुल एक एक रहती है, अलग अलग रहती है। वो किस लिए रहती है उसका एक मेन सीक्रेट है जो कि मैं आप लोगों को बताती हूँ, वो है गाइज ये रिफाइंड ऑयल, ठीक। सो गाइज मैं इसमें थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं गाइज, बस थोड़ा सा ही इसके अंदर मैं डाल देती हूँ रिफाइंड ऑयल, ठीक है। और अब मैं इसको कर देती हूँ मिक्स, जिससे कि आपकी जो माइक्रोनी है वो एकदम अलग अलग रहेगी। सो, बस अब इसको मैं ढक देती हूँ और बॉइल्ड होने देती हूँ। अब यहाँ पे मैंने ले लिया tomato, green chilli, capsicum and onion. और जितने में हमारी माइक्रोनी बॉइल्ड होगी मैं अपनी कढ़ाई में मसाले को रेडी कर लेती हूँ ताकि ज़्यादा देर भी ना लगे और झटपट से आपकी माइक्रोनी बनके हो जाए बिल्कुल रेडी। तो बस यहाँ पे मैंने हल्का सा रिफाइंड ऑयल डाला है, आपको ज़्यादा रिफाइंड ऑयल की नीड नहीं है इसमें। आप इनमें डालेंगे प्याज एंड ग्रीन चिलीज़, इसको आप हल्का सा सौटे करेंगे, ज़्यादा नहीं हल्का सा ही करेंगे क्योंकि अभी इसमें हमको बीच में कैप्सिकम भी डालना है। इतने में देखिए हमारी माइक्रोनी और मटर जो है वो भी हमारी बॉइल्ड हो चुकी है अच्छी तरीके से। और हमको क्या करना है, स्पून से इसको कट करके देख लेंगे आप कि ये अच्छी तरीके से बॉइल्ड हुई है कि नहीं। इजीली अगर कट हो जाती है that means कि ये बॉइल्ड हो चुकी है और इतनी ही आपको इसको बॉइल्ड करना है। हमारा हल्का सा प्याज और ग्रीन चिल्ली भी सौटे हो चुका है। अब इसमें हम कैप्सिकम को ऐड कर देंगे। कैप्सिकम यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हो, बीन्स वगैरह भी डाल सकते हो। आपके पास जितनी वेजीज है उतनी डालो, उतना ज़्यादा हेल्दी बनेगा। ओके, then आप इसमें ऐड करोगे टमाटोज़ को और बस आप हल्का सा इस टमाटो को भी गलने देंगे एंड फिर इसके अंदर हम डालेंगे मसाले। तो चलिए देखते हैं हमें मसाले में इसके अंदर क्या क्या डालना है। मसाले में आप सॉल्ट डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आपको डालनी है इसके अंदर रेड चिली पाउडर और साथ में कोरिएंडर पाउडर, साथ में यहाँ पे हमारा टर्मरिक पाउडर। टर्मरिक पाउडर मेरे घर में ज़्यादा नहीं खाते इसलिए मैं थोड़ा कम ही डाल रही हूँ, आप लोग अपने घर के हिसाब से डालना। साथ में यहाँ पे है मेरे पास में गरम मसाला और बस अब इसको मिक्स करके अच्छी तरीके से पकने देंगे। और जब तक ये मसाला तेल नहीं छोड़ देता गाइस तब तक आपको इस मसाले को पकने देना है, ठीक है। सब्जी हो चाहे कुछ भी हो, मसाला जब तक तेल नहीं छोड़ता तब तक मसाला जो है वो रेडी नहीं होता है। तो बस मसाले ने तेल छोड़ दिया। अब इसमें मैंने ठंडे पानी से अपने माइक्रोनी और मटर को मैंने धो लिया था एक बार, आपको भी धो लेना धो लेना अच्छी तरीके से। एंड फिर आप इसको कढ़ाई में ऐड कर दो और बस इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए और भून भून के पका लीजिए। मेन इंग्रेडिएंट है यहाँ पे मैगी मसाला। मैगी मसाले से स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो मैगी मसाला डालिए और बस इसको चलाइए। साथ में यहाँ पे कट करके मैं हल्के से कोरिएंडर लीव्स भी डाल रही हूँ।
आप लोगों की मर्जी है, अगर बच्चों को पसंद है तो डालिए, अदरवाइज़ मत डालिए। और बस इसको हल्का सा भून लीजिए और बनाइए। और जितने घर में लोग हैं उतनी यार प्लेटें सजाइए और झटपट जाके बनाइए, खाइए। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना। मेरे घर में तो भाई चार लोग थे तो मैंने यहाँ पे अपनी फोर प्लेट्स लगा करके रेडी कर ली थी। अब आपके यहाँ पे कितने लोग हैं कमेंट में बताना और जाइए जल्दी जल्दी जाके बनाइए। ओके।